हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आप सब देख रहे हैं हमारे यूट्यूब चैनल Alina Reaction. जैसा कि आप सभी ने देखा होगा Saba Ibrahim के व्लॉग में कि रुखसाना आपा ने और सनी को राखी बांधी है। तो आपने पहले भी देखा होगा कि शादी के बाद सबा सनी की जब फर्स्ट रक्षाबंधन आया था तब भी मौधा में रुखसाना आपा ने तो सनी के हाथों पर राखी बांधी थी। तब भी बहुत ज़्यादा सवाल उठे थे, इस बार भी बहुत ज़्यादा सवाल उठ रहे हैं क्योंकि Ibrahim Family में रक्षाबंधन मनाया जाता है, होली भी सेलिब्रेट की जाती है, दिवाली हो या कोई भी त्यौहार होता है, चाहे हिंदू का हो या मुस्लिम का हो, तो वहाँ पर ये त्यौहार सेलिब्रेट किए जाते हैं। जैसे कि आप सभी जानते होंगे, सबा का व्लॉग हो या शोएब या दीपिका, जैसे ही इनके व्लॉग आते हैं, चाहे हर रोज़ आए चाहे कुछ दिनों के बाद आए, तो कमियां तो लाजमी बात है निकलनी है। तो इस बार जो है कमी तो वो है रक्षाबंधन का त्योहार। जब से सबा दीपिका शोएब ने व्लॉग बनाना स्टार्ट किया है तभी से वो जितने भी त्योहार होते हैं उसको सेलिब्रेट करते हैं और अपने फैंस के साथ वो जो पल है वो शेयर करते हैं कि उन्होंने किस तरह से त्योहार को सेलिब्रेट किया है। तो जिसमें कि अब आपने देखा होगा कि रक्षाबंधन तो सबा जो है वो मतलब इस त्योहार को मनाती है। तो कहा जाता है सबा को भी कि वो तो मुस्लिम है, मान लिया कि दीपिका हिंदू फैमिली से, लेकिन सबा शोएब वो मुस्लिम फैमिली से है, तो उनको चाहिए कि वो नहीं मनाए। तो हमारा ये मानना है कि हम यही कहेंगे कि काफ़ी ऐसे मुस्लिम हैं जो कि ये त्यौहार मनाते हैं, दिवाली पर भी जाते आते हैं, हमने खुद अपनी आंखों से देखा है। तो ये बात लागू सबा या इब्राहिम फैमिली पर ही नहीं होती है, ये उन लोगों पर भी होती है। तो सबा सनी ने पाँच पाँच सौ रुपये रुखसाना आपा को दिए हैं रक्षाबंधन पर, और कुछ ज़्यादा नहीं है, देखा जाए तो कम से कम हज़ार रुपये तो करने थे। यहाँ पर हमें बहुत ज़्यादा कंजूसी लग रही है सबा सनी की, क्योंकि देखिए अपने बच्चों को छोड़कर, अपने गांव को छोड़कर मुंबई आई है रुखसाना आपा, तो इतना तो उनका रक्षाबंधन पर बनता था कि कम से कम एक सूट या कोई गिफ्ट उनके लिए ले लेना था। अब जैसे कि कृष्णा की भी राखी बांधी है रुखसाना आपा ने, अब कृष्णा ने क्या दिया है रुखसाना आपा को ये तो नहीं दिखाया, तो हो सकता है कि कृष्णा ने पैसे दिए हों या फिर कोई गिफ्ट लेकर आए हों, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता कि कृष्णा काफ़ी दिल वाला बच्चा है, उसने ज़रूर दिया होगा रुखसाना आपा को गिफ्ट। अब जैसे कि सबा और रिजा तो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड रहती है रक्षाबंधन के लिए, वो ड्रेसेस भी लेती हैं तो शोएब और रेहान की राखी बांधने के लिए। तो आप देख सकते हैं कि सबा ने दीपिका शोएब को राखी बांधी है, जहां पर इस बार शोएब ने सबा और रिजा को एक एनवलप दिया है कि यानी कि अपने हिसाब से वो गिफ्ट ले सकते हैं। पिछली बार आपने देखा होगा कि गोल्ड के इयरिंग दिए थे, लेकिन इस बार मतलब कितने पैसे हैं, क्योंकि वो बंद लिफाफे में है तो नहीं समझ आ रहा, सबा ने भी नहीं बताया कि आखिर कितने पैसे हैं।
रेहान ने भी आ, मतलब रिजा सबा तो हमेशा सबा को ही ज़्यादा गिफ्ट मिलता है बड़ा। तो रेहान ने अपनी बहन से ज़्यादा सबा को दिया क्योंकि शूज़ लेके आए और जो मग है मतलब एक वो लेके आए। अच्छी बात है कि सबा मतलब बड़ी है तो शादीशुदा है तो शादीशुदा बहनों को ज़्यादा दिया जाता है। तो अच्छा लगा देख करके, लेकिन सबा को बार बार यही कहा जा रहा है कि सबा ने कभी एक वीडियो में कहा होगा कि हमें अच्छे अच्छे काम करने चाहिए, हमें अदब लिहाज से रहना चाहिए, कुछ नहीं मालूम कि कब मतलब जाना पड़ जाए अल्लाह के घर, तो इसीलिए मैंने हिजाब पहनना स्टार्ट कर दिया है। तो मतलब इस तरीके की बातें मतलब उठ रही हैं कि सबा ऐसा करती हैं। अच्छा, अब दीपिका की बात है, दीपिका ससुराल में आती है लेकिन गले में दुपट्टा नहीं रहता। चले अपने घर में रहती, कभी किचन में तो दीपिका सर ढककर बनाती है खाना, लेकिन अब देखो नीचे आई है, मतलब सनी भी है, सबा भी है और मतलब कोई भी आ सकता है। तो दीपिका गले में दुपट्टा नहीं रखती। देखिए वो अपना काम है उसका, दीपिका का, वो किसी हाल में रह दे, उसका कोई वो नहीं है। लेकिन ससुराल की थोड़ी अदब लिहाज तो करनी चाहिए क्योंकि Ibrahim Family की बहू है। लेकिन नहीं, कोई रोक टोक नहीं, दीपिका जैसे मनमानी करती है वैसा ही वो चलती है। तो दीपिका को चाहिए कि अगर कम से कम त्योहार पे तो ढंग से आ जाए, बिना दुपट्टे के नीचे आकर बैठ गई। तो इस बात पर भी काफ़ी सवाल उठे जा रहे हैं दीपिका के ऊपर। और जैसे कि अब रेजा है, हमने देखा है कि एक खुशी पंजाबन है, आपने देखा होगा, विवेक चौधरी का चैनल है, तो वहाँ पर जब खुशी अपने भाई को राखी बांधती है तो खुशी सर पे दुपट्टा रखे रहती है। तो आप यहाँ देखें, और ये मुस्लिम फैमिली हो करके किस तरीके से कर रही हैं। अब सबा को तो कहा जाता है कि सबा के अगर सामने से बाल नहीं उड़े होते तो सबा भी बिना दुपट्टे, यानी कि गले में दुपट्टा होता या दुपट्टा होता ही नहीं है क्योंकि बाल नहीं है सामने से, इसलिए वो मतलब सर ढक कर रहती है। मतलब हमें थोड़ा सा लगा सबा का कि हल्के से बाल नहीं है, अक्सर कर ऐसा हो जाता है, लेकिन हमें नहीं लगता है कि ज़्यादा सबा के बाल नहीं सर पर, ये तो खैर फेक बातें फैलाई जाती हैं। अब कृष्णा की बहन राखी बांधती हैं तो उस राखी को मतलब सबा बांधती हैं कृष्णा की बहन की तरफ से और फिर अपने नाम से बांधती है। तो कृष्णा गिफ्ट देते हैं, अगर अच्छा गिफ्ट है, काफ़ी महंगा है क्योंकि ऑनलाइन ही मंगाया था, तो सबा को काफ़ी पसंद आया, सबको भी आया। तो हम कृष्णा को यही कहना चाहते हैं, सबा को भी यही समझाना चाहें कि देखें कृष्णा का इतना बड़ा वो नहीं है बिजनेस कि वो इतने महंगे महंगे गिफ्ट दे और फिर अपनी बहन को भी देना।
अपने परिवार में खर्च भी भेजना है और फिर लेन देन भी करना है, तो बहुत ज़्यादा मतलब खर्च हो जाएगा। तो सबा, क्योंकि अब आप ज़रा सोचिए कि चले मान लिया कि त्यौहार है, रक्षाबंधन है, लेकिन आगे और भी त्यौहार आने हैं इतने सारे और आते ही रहते हैं। और Ibrahim Family में तो आए दिन बर्थडे होते ही रहते हैं और कोई ना कोई छोटी से छोटी चीज़ें होती रहती हैं, उसको छोटे छोटे मतलब चीज़ों को सेलिब्रेट किया जाता है, तो वहाँ पर गिफ्ट मतलब हर रोज़ के हैं। तो अब कृष्णा को मना करना चाहें कि क्योंकि देखिए अभी उसकी उम्र है आ, मतलब कमाने की, अपने परिवार को संभालने की। अगर आप सेलिब्रेट करना चाहते हैं तो कर लीजिए, लेकिन ये जो लेन देन है, ये गिफ्ट का चक्कर है, इसको ख़त्म कर दीजिए। रक्षाबंधन है चले चल जाता है, लेकिन कभी बर्थडे आ रहा है, कभी कुछ आ रहा है, वो बर्थडे भी आए दिन आते रहते हैं। छोटे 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 आपने भी देखे होंगे, मतलब काफ़ी ट्रोल भी किया जाता है इस बारे में कि आए दिन बर्थडे आते रहते हैं, कोई भी छोटी छोटी चीज़ें मतलब सेलिब्रेट करते ही रहते हैं, जैसे कि दीपिका ने भी, भी किया था। तो कृष्णा बेचारा गरीब क्या खाएगा और क्या देगा और क्या बचाएगा। कृष्णा को अभी शादी भी करनी है, अभी वो सबा के घर में रहकर वो चंद सी छोटी सी नौकरी कर रहा है, यानी कि ब्लॉग की एडिट करने की। अब उसमें रहने खाने पीने का भी खर्च होगा और उसमें नि, मतलब निकाल करके खर्च में से गिफ्ट का भी लेन देन, और आसान नहीं है भाई। और फिर रिजा अलग है, उनको गिफ्ट देना अलग है, अम्मी अलग है, भाभी अलग है, शुएब अलग है, रूहान अलग है, सबा अलग है, सनी अलग, यानी कि कितने लोग हैं, रेहान है, तो कि बहुत ज़्यादा मतलब खर्चा आ जाएगा। मतलब हर महीने महीने में कम से कम दो तीन बार तो ये होता ही रहता है। तो इसलिए हम यही कहना चाहते हैं सबा को कि प्लीज़ ये बंद कर दें। चलें आप आपस में ले लें दे लें, क्योंकि देखिए आप कमाते हैं, अच्छी खासी आपकी इनकम हो जाती है, तो इसलिए आप लेन देन करते रहते हैं। लेकिन बेचारा कृष्णा तो उसकी तरफ सोचे। अब जैसे कि आप सभी जानते होंगे कि अम्मा और रुखसाना आपा पापा का जाने का वक्त आ गया, वो जा चुके हैं। तो अम्मी ने भी कपड़े दिए हैं, रुखसाना आपा को भी कपड़े दिए हैं, तो ये देखकर अच्छा लगा। और हमने देखा है कि अम्मी ने रुखसाना आपा को कपड़े काफ़ी महंगे दिए, ये नहीं कि मतलब घर में रखा हुआ है कोई सूट ऐसा वैसा ही उठा के दिया, लेकिन अच्छा दिया है, दिल से दिया है। ये बात तो देखी गई है Ibrahim Family में कि जब भी कुछ देते हैं तो बहुत दिल खोलकर देते हैं। अब चाहे लोग ट्रॉल करें कि कंजूस है, ये है वो है, लेकिन हम अगर आपको बताएं लेन देन के मामले में अगर बात की जाए Ibrahim Family की, तो वो बिल्कुल भी कंजूसी नहीं करते। हालांकि हमें अम्मा और पापा सनी कंजूस लगते हैं लेने देने में, लेकिन अम्मा भी जाते वक्त जो परवीन काम करती है सबा के घर में, तो उनको चलते टाइम पैसे देती, लेकिन कितने देती ये नहीं हमें मालूम। लेकिन जहाँ तक है कि अम्मा ने दिए होंगे सिर्फ 200, हद से 200 या 500 से ज़्यादा तो नहीं दिए दे पाई होंगी, क्योंकि जब सनी ने रक्षाबंधन पे रुखसाना आपा को 500 रुपये दिए हैं।
तो अब आप देखिए ज़रा कि जब सबा के सास ससुर जाते हैं तो नीचे रूहान को धर्म दादा घुमा रहे होते हैं, लेकिन अम्मा पापा को छोड़ने के लिए ना तो सबा की अम्मी आती हैं और ना ही आती है दीपिका। तो देखें चंद छोटा सा एक परिवार है, एक ननद है, उसके सिर्फ कौन है फैमिली में, सिर्फ अम्मा पापा। तो आ, आना था नीचे, उनको आ, मतलब छोड़ना था, विदा करना था। लेकिन ये इस तरीके की बातें मतलब जो ट्रॉलर्स है ना वो पकड़ते हैं, तो वो ये बातें जो पकड़ कर बोलते हैं तो बिल्कुल सही, तो ये हमें बिल्कुल तरीका सही नहीं लगा। दीपिका घर में होगी, कोई ना कोई तो घर में होगा, अम्मी होगी, तो अम्मी को आना चाहिए था कि मतलब वो जा रहे हैं, देखिए घर में आई अम्मी सबा के, तो वहां पर अम्मी ने लेन देन किया जो बात है, लेकिन जब जाने का वक्त होता है तो उस वक्त खड़े होना सही रहता है, मतलब इंसान को अच्छा लगता है। लेकिन ये सब तरीका जो ये बिल्कुल हमें पसंद नहीं आया है। हमें वो चीज़ अच्छी लगती है। हमारे घर भी हमारी बहनों की शादी को काफ़ी वक्त हो चुका है, लेकिन जब भी उसके सास ससुर आते हैं, वो जाते हैं, चाहे उसमें हमारी भाभियाँ हों या फिर बहनें हों, बहन थोड़ी दूरी पे भी रहती हैं, वो तक आ जाती हैं जब आ, मतलब मेरी बहन के हों या फिर भाई के ससुराल वाले हों, तो जब घर पर आ जाते हैं तो वो जब जाते हैं तो पूरा परिवार उनको विदा करता है। तो खैर जो है अब इनकी मर्जी जी अपने परिवार को कैसे लेकर चलना चाहते हैं कैसे नहीं, लेकिन हमने ये देखा है कि Ibrahim Family में कहीं ना कहीं इन चीज़ों को लेकर काफ़ी मिस्टेक की जाती है। अब जैसे कि कहा जाता है कि सबा जो है अपने ससुर के सामने नहीं आती है, लेकिन हमने देखा कि सबा अब अपने सास ससुर के साथ काफ़ी खुश है, काफ़ी खुलकर बात भी कर लेती हैं। अब सबा सनी का कहना है कि एक महीने के बाद अम्मा पापा फिर से वापस आ जाएंगे, क्योंकि अम्मा की तबीयत ठीक नहीं है और अम्मा का इलाज जो है अब मुंबई में फिर से स्टार्ट हो चुका है। अब देखना ये है कि क्या अम्मा एक महीने बाद आएगी या नहीं। ये बात खुद सनी ने कही है कि डॉक्टर ने कहा है कि एक महीने के बाद फिर से लेकर आना। लेकिन हमारा मानना ये था कि सबा सनी को अम्मा को नहीं भेजना चाहिए था, एक महीने तक उनको अपने घर मुंबई में ही रखना था, क्योंकि सबा सनी ने ये बात खुद कही है कि अम्मा की बार बार तबीयत ठीक हो रही है, बार बार बिगड़ रही है और कब बिगड़ जाती है कोई नहीं जान सकता। तो इसलिए आ, मतलब चाहे उन्होंने कितना भी डॉक्टर को दिखा दिया है, लेकिन जब तक आ, पूरी तरीके से वो ठीक नहीं हो जाती तब तक उन्हें नहीं भेजना चाहिए। अब मौधा चली जाएंगी, वहाँ पर कौन है, पापा हैं, वो अगर अपने खेती बाड़ी के काम में बिजी रहते हैं तो घर में कौन रहेगा, अम्मा।
तो अम्मा अकेली तो उनको कौन देखेगा, रात बिरात की बात है, एकदम से डॉक्टर के पास जाना पड़ता है। तो इससे क्या होता है कि डॉक्टर चेंज होते रहते हैं। अब मुंबई के डॉक्टर का इलाज चल रहा है, मौधा में अगर अचानक अम्मा की तबीयत फिर से ख़राब हो गई तो वहाँ पर फिर मौधा के डॉक्टर को दिखाना होगा, वो अपने हिसाब से लेकर चलेगा। तो ये सब हमें ठीक नहीं लगा, तो इसलिए सबा सन्नी को अम्मा को यहीं रखना था। तो अब आपसे जा चाहते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।